आज फिर वो ही किया विराट कॉली ने जो टेस्ट मैच के पहले दिन किया था कमाल वा मज़ा आ गया मज़ा आ गया इसके लाब और कुछ कहा ही नहीं जा सकता इस खिलाडी के बारे बे विराट कॉली ने आज ना सिर्फ सेंचुरी बनाई बलकि उन्होंने अपनी परतिबध कि भी एक पहचान दी उन्होंने दिखाया कि अगर वो चाहें तो वो किसी भी दिन किसी भी छण कुछ भी कर सकते हैं आज एक समय यह लग रहा था कि शैद भारत सोरन के करीब या डेड़ सोरन के करीब जाकर पिछड जाएगा लेकिन विराट कॉली जब आए तो उन्होंन इनिंग ऐसी खेली जिसे देशी भासा में कहते हैं खूटा गाड देना उन्होंने पीछ पे खूटा गाड दिया और दूसी तरफ से विकेट गिरते रहे लेकिन विराट कॉली को कोई चैलेंज नहीं कर पाया और जब 119 रन बनाकर वे आउट हुए तो यकीन मानिये उस ग कि आज इंगलेंड का स्कोर पार करके रहेंगे 13 रन दूर रहेंगे लेकिन कुछ भी हो उन्होंने भारत को मैच में फे वापिस ला दिया है जैसे कि पहले दिन उन्होंने जो रूट को रन आउट करके किया था आज उन्होंने शतक लगा के ये काम कर दिया है अब ये टेस मैच ओपन हो गया है किसी भी तरफ जा सकता है लेकिन फिलाल पहले दिन के हाफ में दूसरे हाफ में भी भारत का पलड़ा भारी था और दूसरे दिन के हाफ में भारत का पलड़ा भारी है क्योंकि अश्मिन ने एक लिगेट इंगलेंड की चटका दिय hospitalized